ये वीडियो जो अभी आप यहाँ पर यूटीव पर देखने वाले हैं ये कल ही SMTV पर अपलोड हो चुकी है और वहाँ पर एक audio प्लेयर भी है जहाँ पर आप इसकी audio को भी सुन सकते हैं और साथ ही साथ वहाँ पर एक download का link है जिसको click करके आप उस audio को save कर सकते हैं अपने mobile phone क पर आप होता है and that is what is the main reason for there कि वो मतलब life में कहां पहुचते हैं but असा क्यू है why everybody is not like why the perception is not positive for everybody even if I will not say positive but perceptions yeah मतलब productive क्यू नहीं है सबके why they are so distorted don't you think that everybody is so distorted ऐसा नहीं है कि यह अभी हो रहा है यह वोल्ड है but अभी जादा हो रहा है नहीं जादा नहीं हो रहा है अभी कम हो रहा है क्यूंकि अगर आप ध्यान से history को उठा करके देखेंगे पिछले जादा पीछे मज जाए सो दोसो साल भी पीछे चले जाए तो जिस लेवल पर wars होती थी और जिस लेवल पर destruction होता था mass level पर जिस लेवल पर ऐसा इसा torture होता था लोगों का जब जैसे एक राज्य है उसका कोई राजा है किसी दूसरे राज्य के राज्य ने उस पर attack किया और जब वहाँ पर उसको occupy कर लिया तो वहाँ पर लोगों के स तो हमको clear हो जाएगा that we are currently living in the best possible time as far as a comfortable life is concerned इतना comfort आथ से पहले कभी भी नहीं था life comfortable हो रही है आप सही बोल रहे है but mind to settle नहीं हो रहा है mind to distorted ही लग रहा है उसके पीछ एक रीजन है जो आप mind की बात कर रहे है that's a different ball game altogether basically पहले के जमाने में क्या था जो needs थी वो properly well defined थी उस time पे capitalism or the concept of this brand and advertising and products and services or these unlimited desires that was not there this internet was not there television भी होता था उसमें limited एक दो कुछ serials आते थे पूरे हफते में आज की rate में क्या हो रहा है ये media इतना जादा penetrate हो चुका है कि जिसकी वज़े से क्या हो रहा है कि लोगों के जो desires है वो बहुत जादा बढ़ गए है तो ये problems desire के level पे है lifestyle तो comfortable हो गया है लेकि mind के level पे हम unsettled है क्यों क्योंकि कि इतना भी मिल जाए वो कम पड़ जाता है जो अमीर है वो भी गरीब है in comparison to जो उससे जादा अमीर है because in comparison to their neighbor or their relatives or their friends वो भी बहुत पीछे हैं तो सब एक race में भाग रहे हैं तो कोई भी race हो चायए वो बच्चों की और बढ़ों की हो जो भी हारता है वो रोता है बच्चों को आप देखो नजबी race होती है जो जीता है वो खुश हो जाता है जो हारता है वो रोता है तो एक race चल रही है हम सबके mind में और सब कुछ और complicated होता चला जा रहा है distractions बहुत ज़्यादा बढ़ गई है addictions बहुत बढ़ गई है तरह तरह के mental disorders के बारे में देखे जाए तो जो हमने पहले कभी सुने नहीं थे A.T.H.D. in kids autism बहुत बढ़ गया है पहले इतने autism और इस चाइल नहीं दिखते थे तो उसर यह सब negative aspects है modernization के and this is kind of inevitable यह और भढ़ेगा भी दिरे-दिरे यह जो psychological disorders है यह और भढ़ेंगे क्योंकि अगर हम किसी भी developed economy को देखते हैं तो हम idea लगा सकते हैं कि वहां पर क्या हो रहा है और यहां पर क्या होने वाला है तो basic problem क्या है कि जब तक एक इनसान बिजी होता है ना कि मेरे को काम करना है अपना पेड़ भरने के लिए अपनी family का पेड़ भरने के लिए तब तक कोई problem नहीं होती तब तक सिर्फ एक problem होती है कि मेरे को पैसा चाहिए ताकि मेरे को रोटी मिल जाए घर मिल जाए कपड़े मिल जाए मेरे बच्चों को एक अच्छे education मिल जाए जब यह सब हो जाता है तब actual में psychological problem शुरू होती है एक है physical level पे problems एक है psychological problems तो physical problem कब तक है जब तक कि physically financially आप problem में है और जैसे ही वो अचीव हो जाता है अब actual में करने के लिए कुछ भी नहीं है अब आपके पास में इतना पैसा है कि क्या बैठे बैठे खा सकते हो और आपकी family भी खा सकती है तो आप करें क्या अब खाली हो गए और कहते है ना खाली दिमाग शेतान का खर तो अगर mind को अगर constructive किसी जगे पर ना लगाया जाए तो mind by its very nature is destructive because it's isolated and fragmented mind क्या है आपका एक मैं है जो औरों के मैं से अलग है तो द groups family में भी होंगे, friends में भी होंगे, society में भी होंगे, nation में भी होंगे, सब में होंगे तो conflict अभी इतना जादा है कि सब के अंदर एक मैं है, सब के अंदर एक राजा है, सब रूल करना चाहते हैं, हर लेवल पे, तो यहां पर इतना जादा conflict हो गया है, that is what I am saying, because just because of mind नहीं, not because of mind, इसको थोड़ा सा हमको correct करना पड़ेगा, because of wrong understanding, because what is mind, are we calling brain as mind, brain is not mind, brain में जो information feeding है, जिसके बेस पर हम सोचते हैं, वो mind है, so mind is thought, mind is thinking, now what is the root of thinking, thinking किसके बेस पर चलती है, on the basis of understanding, जो भी आपको समझ आता है, उसी के बेस पर तो thinking, मैं कहुँँगा, इसके बारे में कुछ सोच के बताओ, यह जो कप है, क्या सोचोगे, जो भी इसके बारे में information अंदर फि जैसा है, जैसा है, तो एक हो गया thinking based upon reality, यानि as it is देखना उसको, एक है based upon जो आपके अपनी preference है, उसके according देखना, अपने desires or fears के according देखना, so the moment you start seeing things as it is, as they actually are, जो देखना बहुत ही simple है, लेकिन हम को complicated लगेगा क्योंकि हमारी ऐसी आदत नहीं है, हम चीजों को as it is नहीं द देखते हैं, जैसे हमको सिखाया गया है, जैसी हमारी training है, for example, मैं आपको एक simple सा example देता हूँ, बड़े असानी से relate करेंगे, biological हमारे अंदर कुछ ऐसा है, जो कि जानवरों से अलग नहीं है, तो हमारे अंदर हम चाहें या ना चाहें, कुछ ऐसे thoughts आएंगे, जो society के point of view से गलत है, अब आप क्या करोगे, एक तरफ से आपको सिखाया जा रहा है, कि ऐसे thoughts नहीं आने चाहिए, बड़ वो तो आ रहे है तो अब आपके अंदर आएगा guilt, आप अपने आपको कहोगे कि यार मैं कितना घटिया इंसान हूँ, मैं क्या सोच रहा हूँ, यह कैसे thoughts आ रहे हैं मेरे अंदर, जितना आप यह बोलोगे, उतने ही वो thoughts और जादा आएंगे, तो एक है जो actual में हो रहा है, at a biological level, जिसकी not designed for the individual, but thoughts आते हैं at the level of an individual, अब एक बहुत बड़ा clash आ गया, क्योंकि अगर उन thoughts के साब से आपने act किया, तो इस society आपको boycott कर देगी, एक नहीं किया तो अंदर एक conflict चलता रहेगा, यही तो problem है, आप अपने आपको ही उल्टा बोलते रहोगे, तो यह सारी किसारी जड़ ह यही मैने बहुत ही छोटे से एक aspect को touch किया है, अंदर जो conflicts चलते हैं, उन में से एक को, ऐसे unlimited conflicts है, और उनको एक एक करके resolve करना होता है, उसको resolve करने के दो तरीके हैं, एक है आप किसी therapy के लिए जाएए, किसी therapist के पास में, वो क्या करेंगे, एक एक करके देखेंगे कि आपक किस किस तरह के issues हैं, अपने past से related, present से related और future से related, और एक एक करके उसको solve करेंगे, इसको solve करेंगे, इसकी वज़े से वो सब कुछ trigger हो रहा है अंदर, वो anxiety, वो fear, वो thoughts जिसको आप negative बोलते हो, वो trigger हो रहे हैं, एक तरीका यह है, दूसरा तरीका है, कि आप एक करके solve ना करे एक जटके में अपनी सारी problems को solve करते हैं, in one shot, the way out is to understand what mind is, not how to control your mind, or how to stay positive, or how to change your thoughts, that how is a trap, the moment you ask how to someone, अब वो आपको एक system देंगे, एक process देंगे, कुछ tips देंगे, कुछ suggestions देंगे, जिसको आपको follow करना है, अब आपके mind में फिर से दो create हो गए, एक है जो करना चाहिए, एक जो आप एक चुल में कर रहे हो, अपने अंदर कभी आप जहां करके देखो, कितना conflict होता है, हम सोचते कुछ और है, करते कुछ और है, तो आप एक चुल में क्या हो, जो आप सोचते हो, या जो आप करते हो, बच्चों को हम कहते कुछ और है करने के लिए, हम खुद कुछ तो there is so much of conflict there जिसकी कोई हद नहीं है तो अब क्या किया जाए अब इस सब का क्या solution है understand what mind is वो किसी बुक में आपको answer नहीं मिलेगा खुद समझना पड़ेगा जहां करके देखो अपने अंदर तो आपको नजर आजाएगा thought क्या होता है feeling क्या होती है emotion क्या होता है उससे आप time से free हो सकते हैं the concept of time which is past, present and future once you understand what mind is that is the only way out अगर हमको एक permanent solution चाहिए तो खुद से ही आएगा वो answer exactly खुद से भी नहीं आएगा कुछ जगे से हमको थोड़ी बहुत help मिलेगी अब वो आपको figure out करना होगा कि कौन person है जो actual में इसको figure out कर चुका है या कर रहा है और कौन है जो fake कर रहा है पर example आप मेरी वीडियो सुनते हैं तो आप हो सकता है अपने mind में बोलेंगे नहीं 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 इसको तो सब पता है हो सकता है मुझे कुछ भी ना पता हो हो सकता है मुझे सब कुछ पता हो तो वो आपको समझना है कि किसको कितना पता है, कौन किस level तक गया है हो सकता है भाहर से देखने में आपको लग रहा होगा कि अरे ये person तो बहुत ही sorted है कितना peaceful है, कितना काम है उसने अपना एक оیसा persona क्रिएट किया हुआ है तो आपको यह लग रहा है कि इसके पास में सारे आंसस हैं तो आप महां पर जा करके हाज जोड़ करके उनके पैरों में बैठ जाओगे और काओगे गुरुजी आप बताओ मुझे क्या करता है हो सकता उसको खुदी कुछ ना पता हो अब किसको पता हो होगा कि उसको पता है नहीं पता है वो जो उससे भी आगे निकल चुका है in terms of exploring what mind is वो तो पकड़ जाएगा एक second में आप नहीं पकड़ पाओगे तो अब आ फस गए क्योंकि जो बच्छा खुद नर्सरी में है उसके लिए तो चाहे को फिफ स्टैंडर्ड में हो चाहे ट पास्ट में जो काफी डीप में गए हैं तो वहां से आपको कुछ pointers मिलेंगे तो फिर आपको खुदी अपने mind के अंदर जहांक करके देखना होगा और अराम से step by step समझना होगा ये काम ना असान है ना मुश्किल है बट मैं ये कहूँगा ये काम जरूरी है जरूरी है बेट सर समझने की जरूरत फील होनी चाहिए राइट आपसुली जरूरत फील होनी चाहिए अंदर से कि वो कितना जरूरी है और चाहे फील हो या ना हो जरूरी तो है बिल्कुल ऐसा है कि चाहे आपको जरूरत फील हो या ना हो हवा की और पानी की जरूरत तो है mind disturbed है इसम तो भी अपनी basic जो needs है, financial needs उससे उपर उड़ गया है, उन सबका mind disturbed है, यह fact है, यह कोई illusion नहीं है, तो एक problem है, जिसका solution तो चाहिए, अब वो solution कहां से आएगा, कब आएगा, कैसे आएगा, वो इस इंसान को figure out करना है, या मुझे solution निकालना भी है, या मुझे सिर्फ escape हो जाओ, mind blank हो गया, अपने ध्यान को divert कर दो, कुछ और चीजों में लगा दो, pleasures में indulge हो जाओ, यह ही चल रहा है, सब भाग रहे हैं, अपने आप से कुछ नो कुछ addiction लेके बैठे हुए हैं, जिससे वो reality से दूर हो सके, तो यह ही कर रहे हैं, सब आप कहीं और ही जीने एक है, आप वहाँ जी ओ, जो और लोग आपके बारे में सोचते हैं, वो एक और लेर है, बहुत सारे लोग वहा जी रहे हैं, कि और हमारे बारे में क्या सोचते हैं, आपको कैसे पता और आपके बारे में क्या सोचते हैं, you can never know that, क्योंकि जो भो बोलेंगे जूट होगा, आपके मुऊ पे कोई थोड़ी दा बोलेगा. जो सच है. वो तो पीछे से आपस में बात करेंगे. राइट, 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 राइट. उनके पस में टाइम कहा हैं आपके बारे में कुछ भी सोचने का. राइट, राट. कुछ अपने लियाई है, at the center of everything is me, क्योंकि अगर मैं अपने बच्चे के लिए कुछ कर रही हूँ, तो इसलिए नहीं कर रही है कि मेरे को उस बच्चे की पड़ी है, इसलिए क्योंकि वो मेरा बच्चा है, क्योंकि अगर वो किसी और का बच्चा है, तो मेरे को उसकी नहीं पड़ी है, मैं कहूँगा भाड़ में जाओ, तो हम जो भी कुछ कर रहे हैं, अपनी जॉब पे भी जो हम काम कर रहे हैं, वो इसलिए कर रहे हैं क्योंकि salary मिल रही है, कल अगर salary मिलना बंद हो जाए, तो ये जो है ना, कि I love my work, और ये वो सब खतम, तो जो भी हम करते हैं, वो करते हैं, खुद के लिए ही है, लेकिन हम बिल किसी और के नहीं पे फार देते हैं, कि हम ये तुमारे लिए कर रहे हैं, ये बहुत common है इंडिया में, अगर उसने बोल दिया, तो अपनी नजरों में गिर जाएगा, अपनी नजरों में भी और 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 की नजरों में भी, तो वो गिरना नहीं चाहता है, वो गलत प्रूव नहीं होना चाहता है, और वो दूसरों को ये दिखाना चाहता है, कि मैं कितना पैसा कमा सकता हूँ, नमबर वन मैं कितना पैसा कमा सकता हूँ, दूसरा वो यह दिखाना चाहता है कि मैं कितना अच्छा पती हूँ, मैं कितना अच्छा बाप हूँ, मैं कितना अच्छा इंसान हूँ, देखो मैं सोसाइटी के लिए भी कितना कुछ करता हूँ, तो वो क्या करेगा अगर कहीं चै तो यह आपके लिए एक स्ट्रगल नहीं होता है कि आप इसको कैसे हंदल करते हैं इसका एक plus point भी है और minus point भी है minus point क्या है कि आपके उपर pressure create होता है because perfection का कोई end नहीं है perfection की कोई clear का definition नहीं है कि आप यह चीज़ परफेक्ट हो गई है या यह काम परफेक्ट हो गया है या मैं खुद परफेक्ट हो गया हूँ रहे हों जब कभी भी आचिव नहीं होने वाला है, तो इस ए नवर इंड निंग प्रसेस, लसक्षे में बुर नहीं होने है। क्योंकि यही आपको भगाएगा सरी डिरेक्शन में, नमबर वन, नमबर टू, पर्फेक्शन का एक बेनिफिट क्या होता है, कि इप यूर पर्फेक्शनिस्ट, पर्फेक्शनिस्ट का मतलब क्या, नट जस्ट फॉ थे हैक अफ़ अफट, कि अगर वो एक काम को चोड़ता नहीं, जब तो को नहीं हो जाता, तब तो को उस काम को छोड़ता नहीं है, क्योंकि अगर वो एक काम में ही फसा रहे गया, पूरी जिंदगी, और उससे आगे भड़ी नहीं पाया, तो उसको perfectionist थोड़ी कह सकते हैं, perfectionist मतलब कि उसने इस काम का जो फाइनल जो गोल है, उसको अचीव कर लिया, वो गोल क्या है, उस काम को ही खत्म कर दिया, the end of work, तो यह आपको, यह जो mind के अभी हम बाते कर रहें इतनी देर से, इसमें बड़ा help करता है, because एक है, superficial level के solutions, जो उन लोगों के लिए है, जो perfectionist नहीं है, यानि क्या उनको क्या चाहिए है, shortcut चाहिए, उनको चाहिए है कि अरे इतनी बाते मत करो, आप मिरे को यह बताओ, मुझे करना क्या है, डेली कितनी देर meditation करनी है, और कैसे करनी है, क्या करनी है, आज आप एक से पुछोगे, फिर दूसरे से पुछोगे, फिर तीसरे से पुछोगे, तीनों अलग लग बाते बताएंगे, फिर आदमी confused हो करके, बैठ जाएगा, अब मैं क्या करूँ, कुछ बताएगा कुछ और, वो करेगा कुछ और, तो अंदर एक नहा conflict क्रेएट हो गया, पहले लाइफ में 36 प्रोब्लम इस थी, अब एक नहीं प्रोब्लम क्रेएट हो गई, कि अब spirituality में इसकी सुने है, उसकी सुने, ऐसा होता है ना, अब परफेक्शनिस का मतलब क्या है that you want to go to the very root of the problem, you will not settle for anything less than that, जब तक आप माइंड के सच को नहीं देख लोगे, खुद के सच तक नहीं पहुच जाओगे, at the deepest level of your being, तब तक आप नहीं रुकोगे, तो आप एक परफेक्शनिस तो, तो वो तो कभी होगा नहीं ना, क्यो नहीं होगा, होगा, होता है, और व तो ही एक permanent solution है, और कोई solution नहीं है, you need to go to the very end of thought, कि thought कहां से पैदा होता है, कहां जाता है, क्या thought ही सब कुछ है, क्या मैं एक thought है, या thought से पहले भी मैं exist करता हूँ, isn't thought just a word or a name given to a thing, isn't thought an association between a sensation and the meaning given to that sensation, without the meaning given to an experience, where is thought, without thought, where is thinker, क्या ये दो अलग अलग है, यानि कि thought and thinker, या दोनो को exist करते हैं, can thinker exist without the thought, deep, तो जब इस तरह से हम देखने लग जाते हैं, चीजों को, तो भी गो to the very root of existence, कि life क्या है, death क्या है, और फिर उसके बाद में आगे question करने के लिए कुछ बचता ही नहीं है, you go to the very end of questioning, because you are a perfectionist, have you got that all answers in your life, मैं कुछ भी कहूँ, उसे फर्क क्या पड़ता है, हो सकता है, मैं सच कहूँ, हो सकता है, जूट बोलू, मैं अपने मूँ से क्यों बोलूँगा, जो भी बोलूँगा, वो तो आपको देखना है, on a scale of 1 to 10, how you see your life, like, how you rate your life, again, मैं गलत क्यों बोलूँगा, मैं ये क्यों कहूँगा, अगर मेरी life मानो, on a scale of 1 to 10, 1 भी होगी, यह जीरो भी होगी, मैं तो 10 ही बोलूँगा, मैं तो ऐसी प्रोजेक्ट करूँगा, कि हाँ मेरा सब कुछ बहुत अच्छा है लाइप मेरी रिलेशन्शिप बहुत अच्छी है, मेरा यह अच्छा है वह अच्छा है, सब यही तो कर रहे हैं, तो आपको कैसे पता कि सच के है 10 on 10, if you say 10, if you rate 10, that means you have achieved everything, there is no scope for further, आप यह सकते हैं, मैं यह रेटिंग नहीं करूँगा, 1 to 10 और यह सब कुछ, मैं बस यह सकता हूं, कि I have reached the end of questioning, कि अब आगे और questioning करने के लिए कुछ बचा नहीं है, जो भी मुझे सही लगता चला गया, लगता चला गया, मैं उसको भी question क करता चला गया, फिर और एक level आगे गया, फिर और एक आगे, फिर और एक step आगे, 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 और डीप में, और डीप में, और डीप में, अब दीप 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 में, को spread out करना चाहते हैं? आप यह कह सकते हैं कि अगर कोई genuinely कुछ समझना चाहता है या चाहती है तो अगर उनके पास में कोई एक्चुल में कोई question है तो जिस भी लेवल का जो भी question है अगर उससे related मेरे पास में experience है और understanding है तो मैं जवाब दे सकता हूँ for example, mind, thoughts, feelings, emotions, beyond that क्योंकि ये तो सब आपके पास भी है, मेरे पास भी है बट अगर कोई ऐसा question पूछेंगे जिस से related मेरे को को experience नहीं है तो मैं बोल दूगा मेरे को नहीं पता for example, कि भी, job में क्या करते हैं, कैसे करते हैं क्योंकि मैंने कभी job करी नहीं but business के बारे में पूछेंगे तो मैं बता सकता हूँ mind के बारे में पूछेंगे तो मैं बता सकता हूँ mind is the question which everybody is looking mind को कैसे I don't know, everything related to mind तो मैं इसको session को यहाँ पे end करता हूँ कि ये मत पूछिए how to control your mind how to think positive और ये वो ये how को हटा दीजे ये पूछिए अपने आप से what is mind mind है भी है नहीं है हो सकता है mind हो ही न कहीं ऐसा तो नहीं है किसी ऐसे भूछ से लड़ने के लिए आप एक रास्ता रून रहे हैं जो भूछ एक्छल में ही नहीं what is mind अगर mind है तब तो कुछ करना पड़ेगा न mind मतलब क्या thought brain तो है बट ये thought क्या है अगर उसके सच को हम देख लेते हैं if it is just for the name's sake name given to a thing it's just a word तो अब वो रहे है ना रहे है उससे फर्क्या पड़ता है कुछ भी चलता रहे अंदर उससे फर्क्या पड़ता है that is freedom from thought freedom from mind great insight sir thank you so much most welcome